आज हम बात करेंगे क्लास फिफ्थ की हिंदी व्याकरण के बारे में। तो पहला चैप्टर है भाषा और व्याकरण। तो भाषा और व्याकरण के बारे में जानना है तो पहले भाषा की बात करें तो सिंपल सी भाषा में कहें तो मन के भावों अथवा विचारों को बोलकर या लिखकर प्रकट किया जा सकता है तथा सुनकर या पढ़कर ग्रहण किया जा सकता है, इसे भाषा कहते हैं। अब बात करें तो सामाजिक जीवन में भाषा का अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान है। हमारे साधारण जीवन में भाषा का बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। भाषा का प्रयोग मनुष्य को अन्य प्राणियों से अलग करता है, जैसे पशु पक्षी पशु पक्षी हो गए, जानवर हो गए तो भाषा का प्रयोग मनुष्य को अन्य प्राणियों से अलग करता है। इसी कारण भाषा के प्रयोग द्वारा हमें अपने मन के विचारों को दूसरों तक पहुँचा सकते हैं तथा अन्य लोगों के विचारों को जान पाते हैं। बच्चों, विचार संप्रेषण के लिए कई प्रकार चित्र संकेत आपने देखे होंगे तथा ध्वनि संकेत के प्रयोग किए जाते हैं। आपने चित्र संकेत देखे होंगे, जैसे चौराहे पे बना रहता है कि आपको किसी तरफ़ जाना है तो वहाँ चित्र संकेत द्वारा बताया गया होता है, या कहीं स्कूल होता है तो बच्चों का चित्र बना होता है। वाहनों की बत्तियाँ, जैसे अब वाहनों की बत्तियाँ होती हैं तो वो दाएँ और बाएँ ओर मुड़ने का संकेत देती हैं। उसी प्रकार सड़क की बत्तियाँ भी चलने या रुकने का इशारा, जैसे नीली बत्ती, हरी बत्ती, पीली और लाल, तो ये सब बत्तियाँ अपना अपना अलग अलग ढंग से कार्य करती हैं। कंडक्टर का सीटी बजाना, खेल अधिकारी का सीटी बजाना आदि इस प्रकार के कुछ संकेत हैं। हम हाथ, मुँह, आँख आदि की सहायता से भी, अब बच्चों आपको बता दें तो हम आँख, मुँह, हाथ के के द्वारा भी अनेक भाव प्रकट करते हैं। भावाभिव्यक्ति के लिए विभिन्न प्रकार की ध्वनियाँ का प्रयोग किया जाता है। जैसे कक्षा में पढ़ाते समय कभी-कभी टीचर मुँह पर उंगली रखने के लिए कहता है और उंगली रखता है तो उसका मतलब क्या होता है, चुप का संकेत देता है। ये सब संकेत हमारी अभिव्यक्ति में सहायता करते हैं। इन संकेतों को कभी-कभी हम भाषा की जगह प्रयोग करते हैं, किंतु हम इन्हें भाषा नहीं कह सकते। बच्चों आपको बता दें, हम इसको भाषा नहीं कह सकते। और भाषा का निर्माण हमारे पूर्वजों से हुआ है, क्योंकि पूर्वजों से इसलिए हुआ है क्योंकि पहले पूर्वजों से एक स्फुट अस्फुट ध्वनि निकली, उस ध्वनि की सहायता से हम नए नए शब्दों पे आए, वर्ण बने, फिर शब्द बने, फिर शब्दों को मिलाकर पद बना, पदों को मिलाकर वाक्य बने और वाक्यों को मिलाकर हिंदी भाषा का निर्माण हुआ या विकास हुआ कह सकते हैं। अब आप चित्र में देख सकते हैं कि दो लोग बात कर रहे हैं तो ये बात कर रहे हैं तो किसका भाषा का प्रयोग कर रहे हैं। उसने कहा कि मधु तुम कहाँ जा रही हो? चित्र में देख सकते हैं आप। शिखा मैं बाज़ार जा रही हूँ। तो ये दोनों किसके माध्यम से, भाषा के ही माध्यम से तो बात कर रहे हैं। अब आगे चलते हैं तो उसमें भी यही बताया है। अब एक लड़का है जो लिखकर अपनी भाषा को प्रकट कर रहा है तो भाषा के मुख्यतः दो रूप होते हैं। एक होता है मौखिक भाषा, दूसरा होता है लिखित भाषा। और आपको भाषा की डेफिनेशन बता दें तो अपने मन के भावों, विचारों को एक दूसरे के सामने प्रकट करने वाला माध्यम ही भाषा कहलाता है। ऐसा भी कह सकते हैं कि भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने मन के विचारों और भावों को एक दूसरे के सामने प्रकट करता है, उसे भाषा कहते हैं। अब है पहला है मौखिक भाषा तो आप ये एग्जाम्पल देख सकते हैं। आयुष ने दीपा से पूछा, कैसी हो? तो दीपा ने कहा, ठीक है। और कहा उसने, तुम कैसे हो आयुष? तो आयुष, मैं ठीक हूँ, खेलने चलोगी? दीपा हाँ चलो मैदान में चलते हैं। तो एक इस भाषा का दोनों बच्चों ने बोलकर सुनकर अपने मन के भावों को, विचारों को प्रकट किया तो ये मौखिक भाषा हो गई। अब मौखिक भाषा की डेफिनेशन जानें। भाषा के जिस रूप से मन के भावों और विचारों का आदान प्रदान बोलकर और सुनकर किया जाता है, उसे मौखिक भाषा कहते हैं। एक बार फिर से बता दें आपको, भाषा के जिस रूप से मन के भावों और विचारों का आदान प्रदान बोलकर और सुनकर किया जाता है, उसे मौखिक भाषा कहते हैं। जैसे उदाहरण बता दें, खाना बन गया हो तो ले आओ, पति ने कहा। अब एक आदमी है, किसी औरत का पति है, तो उसने कहा खाना बन गया हो तो ले आओ।
बस पाँच मिनट प्रतीक्षा कर लें, पत्नी ने कहा। तो ये पति और पत्नी के बीच की बातचीत भाषा का मौखिक रूप है। मौखिक भाषा स्थायी नहीं होती है। समय के अंतराल के साथ भाषा के मौखिक रूप में परिवर्तन आ जाता है और वह लुप्त भी हो जाती है। अब आगे चलते हैं तो लिखित भाषा की बात करते हैं। तो लिखित भाषा वह भाषा होती है, भाषा के जिस रूप में मन के भावों और विचारों का आदान प्रदान लिखकर किया जाता है और पढ़कर किया जाता है, उसे लिखित भाषा कहते हैं। भाषा का लिखित रूप स्थायी होता है। अब हम बात करेंगे भाषा कौशल के बारे में। तो भाषा के चार कौशल होते हैं, बोलना, सुनना, लिखना, पढ़ना। अब आप बोलेंगे तो सुनने वाला भी होना चाहिए, लिखेंगे तो उसे पढ़ने वाला भी होना चाहिए। इसलिए भाषा के चार कौशल होते हैं। ये चार ही कौशल ज़रूरी होते हैं। अगर अगर कौशल नहीं होंगे तो कैसे होगा? आप बोल रहे हैं, कोई सुनने वाला नहीं होगा तो कैसे विचारों का आदान प्रदान होगा आपके? और आगे चलते हैं तो संसार में अनेक भाषाएँ बोली जाती हैं, जैसे अंग्रेज़ी है, हिंदी है, चीनी है, फ़ारसी है, जापानी है, रसियन भाषा है। और भारत में बहुत से राज्य हैं, इनमें भी विभिन्न विभिन्न भाषाएँ बोली जाती हैं। जैसे कर्नाटक में कन्नड़, केरल में मलयालम, तमिलनाडु में तमिल, हरियाणवी, ब्रज, अवधी ये भाषाएँ हैं। हिंदी परिवार की उपभाषाएँ हैं। इन्हें श्रेष्ठ। अब उपभाषा क्या होती है? तो उपभाषा किसी क्षेत्र में, सीमित क्षेत्र में बोली जाती है। उपभाषा में लघुता, कहानी, कविता आदि साहित्यिक रचनाएँ लिखी जाती हैं। जैसे मथुरा के आसपास ब्रज भाषा बोली जाती है। ब्रज भाषा खड़ी बोली, अवधी तथा मैथिली बोलियाँ हैं, परंतु इनका प्रयोग साहित्यिक रचनाओं के लिए किया गया है, इसलिए ये भाषा उपभाषा बन गई है। इनका क्षेत्र जो इनका क्षेत्र है वो सीमित होता है, लेकिन इनका जो पठन पाठन में प्रयोग होने लगा है, इसलिए इन्हें उपभाषा का दर्जा दे दे दिया गया है।
अब है लिपि। तो लिपि क्या है? भाषा के उच्चरित स्वरूप को लिखने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है, उसे लिपि कहते हैं। तो बताएँ, भाषा की जो ध्वनियाँ हैं, जिन्हें इन्हें कूट चिन्हों में बांधा जाता है, ये चिन्ह लिपि कहलाते हैं। जो भाषा का उच्चारित रूप है, उसे उसे लिखने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है, उसे लिपि कहते हैं। अब आगे चलते हैं तो लिपि जान लेते हैं। तो हिंदी भाषा की लिपि देवनागरी है, संस्कृत की भी देवनागरी है, उर्दू की रोमन है, उर्दू की फारसी है, अंग्रेजी की रोमन है, पंजाबी की गुरुमुखी है, गुजराती और मराठी की भी देवनागरी है। कई ऐसी भाषाएँ हैं जिनकी लिपि देवनागरी ही होती है। अब बात करते हैं आगे बोली की। तो बोली की बात करते हैं तो बोली एक सीमित क्षेत्र में ही बोली जाती है और बोली हर जगह की अलग अलग होती है, आपको बताएँ। जैसे अपने यहाँ की बुंदेलखंडी है, जैसे अपने यहाँ की बुंदेलखंडी है और दूसरी जगह की और कुछ होगी। कहीं कहीं अलग अलग बोलियाँ प्रयोग में लाई जाती हैं, जैसे राजस्थानी है, बुंदेलखंडी है। तो भारत में की बोलियों पर कवि ने कहा है, किसी कवि ने कहा है, कोई कवि होगा उसने लिखा है, अच्छा लिखा है, कोस कोस पर बदले पानी, चार कोस पर बानी। अब जैसे कोस कोस पर तो कोस कोस पे चलते हैं तो पानी बदल जाता है, कहने का मतलब है, और चार कोस चलेंगे तो बोली बानी बदल जाती है। बानी का मतलब कि बोली बदल जाती है। इसलिए कहते हैं कि बोली का कोई लिखित स्वरूप नहीं होता, केवल ये मौखिक रूप में बोली जाती है केवल। अब बात करते हैं राष्ट्रभाषा की। तो भारत एक स्वतंत्र देश है। हिंदी भाषा को भारत की राष्ट्रीय भाषा कहा गया है। हिंदी भाषा हमारे देश के बड़े भूभाग पर बोली जाती है। ये हिंदी भाषा है, भारत के बहुत ही बड़े भूभाग पर बोली जाती है। जैसे बात करें उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली, यहाँ सब भारत के प्रमुख हिंदी भाषी राज्य हैं।
अब बात करते हैं मातृभाषा की। तो जो हमें परिवार से भाषा सिखाई जाती है या जो जन्म के बाद हमें घर में परिवार में भाषा सिखाई जाती है, उसे मातृभाषा कहते हैं। अब राजभाषा, जिस भाषा का प्रयोग सरकारी काम काजों में किया जाता है, उसे राजभाषा कहते हैं। अब बात करेंगे व्याकरण की। तो वो भाषा शैली जो हमें बोलना, शुद्ध बोलना, शुद्ध लिखना सिखाती है, उसे व्याकरण कहते हैं। व्याकरण की सहायता से हम वर्णों को, शब्दों को, वाक्यों को पहचानते हैं। अब नीचे उदाहरण दिए गए हैं, बंदर पेड़ पर बैठी है तो बंदर पेड़ पर बैठा है, यहाँ लिंग परिवर्तन है इसका। तो हम किसके माध्यम, व्याकरण के माध्यम से ही जानते हैं तो क्या परिवर्तन है? लिंग परिवर्तन है। लड़का घोड़ा दौड़ा रही है तो यहाँ भी लिंग परिवर्तन की समस्या है तो लड़की घोड़ा दौड़ा रही है। या ये भी हो सकता है कि लड़का घोड़ा दौड़ा रहा है, कुछ भी हो सकता है। लड़की को पानी दे रही है तो लड़की पानी दे रही है, ये भी हो सकता है, और ये भी हो सकता है लड़की पौधे को पानी दे रही है, दोनों हो सकते हैं। अब पहला उदाहरण बंदर पेड़ पर बैठी है तो हमने पहले ही बताया लिंग में अशुद्धि है तो बंदर पेड़ पर बैठा है। अब लड़का घोड़ा दौड़ा रहा है तो लड़का पुल्लिंग क्रिया है, लेकिन प्रयोग सही नहीं है तो सही वाक्य होगा लड़का घोड़ा दौड़ा रहा है। तीसरा है लड़की पौधे को पानी दे रहा है, उसमें पौधा नहीं दिया था लेकिन इसमें दे दिया है तो लड़की पौधे को पानी दे रही है। यहाँ क्रिया का सही प्रयोग नहीं है। अब है भाषा को शुद्ध रूप में बोलना, लिखना और पढ़ना सिखाने वाला शास्त्र व्याकरण कहलाता है। अब व्याकरण के तीन भेद होते हैं। पहला होता है वर्ण विचार, शब्द विचार, वाक्य विचार। अब वर्ण विचार तो वर्णों तथा उनके उच्चारण तथा प्रकारों पर विचार किया जाता है। अब शब्द विचार तो शब्दों के प्रकारों, रचना की दृष्टि से, उत्पत्ति की दृष्टि से, इन सब के बारे में चर्चा की जाती है। अब वाक्य की बात करें, वाक्य विचार की बात करें तो इसमें वाक्य और उसके भेद, रचना, विराम चिन्ह आदि पर विचार किया जाता है। और आगे चलते हैं तो हिंदी दिवस प्रत्येक चौदह दिवस को मनाया जाता है। हिंदी दिवस चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास से चालू किया गया था।
अब इसके आगे चलते हैं तो अभ्यास की बात करेंगे। विचारों को आदान प्रदान करने का साधन क्या कहलाता है? तो भाषा कहलाता है। आपको बता दें इसमें इसका सही भाषा है। जो भाषा हमें जन्म से परिवार में मिलती है, उसे मातृभाषा कहते हैं। भाषा को शुद्ध रूप में बोलना और लिखना सिखाती है। तो बच्चों बता दें, भाषा को शुद्ध रूप में बोलना और लिखना सिखाती है तो ये व्याकरण सिखाती है। व्याकरण के माध्यम से हम भाषा को बोलना लिखना सही रूप सीखते हैं। अब आगे है, सही वाक्यों के सामने सही का और गलत के सामने गलत का निशान लगाइए। तो बोली का सीमित क्षेत्र होता है, ये बात सही है कि बोली एक सीमित जगह पर ही बोली जाती है, तो ये बात सही है। व्याकरण सीखकर हम भाषा को शुद्ध कर सकते हैं, सही बात है। सभी भाषाओं की लिपि समान होती है, पहले ही बताया सब भाषाओं की अलग अलग लिपि होती है, तो ये गलत है। भाषा के चार कौशल होते हैं, तो ये सही है। हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है, ये भी सही है। विचारों के आदान प्रदान का साधन भाषा कहलाता है। भाषा को लिखने के लिए, लिखने के चिन्ह को लिपि कहते हैं। आंध्र प्रदेश की भाषा तेलुगु है, पंजाबी भाषा को गुरुमुखी लिपि में लिखते हैं। व्याकरण हमें शुद्ध रूप में बोलना लिखना सिखाती है। तो पहले में भाषा आएगा, दूसरे में लिपि आएगा, तीसरे में तेलुगु आएगा, चौथे में गुरुमुखी आएगा, पांचवें में व्याकरण आएगा। आपको भर के बता दिया। अब व्याकरण की अशुद्धियाँ ठीक करने पर वाक्यों को पुनः लिखो। तो मैं तेरे से मिलूँगा तो मैं तुमसे मिलूँगा। गिर गिर आम पेड़ से गया तो आम पेड़ से गिर गया। बकरी घास खा रहा है तो बकरी घास खा रही है। मेज में पुस्तक रखी है तो मेज पर पुस्तक रखी है, ये होगा इसका। प्रभात हो गया, सूर्य निकल आया। प्रभात हो गए, प्रभात हो गया, सूर्य निकल आया। ये आपको बता दिया हमने। अब बात करते हैं निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखो। तो भाषा किसे कहते हैं? तो भाषा किसे कहते हैं आपको बता दिया हमने पहले भी, फिर बता देते हैं कि भाषा किसे कहते हैं।
मन के भावों अथवा विचारों को बोलकर या लिखकर प्रकट किया जा सकता है तथा सुनकर या पढ़कर ग्रहण किया जा सकता है, उसे भाषा कहते हैं। मौखिक और लिखित भाषा को उदाहरण देकर समझाइए। तो जब दो लोग आपस में बातचीत करते हैं तो मौखिक भाषा का प्रयोग होता है। हमने आपको पति पत्नी वाला उदाहरण भी बताया। तो मौखिक भाषा क्या होती है? जब हम अपने मन के भावों को, विचारों को बोलकर या सुनकर प्रकट करते हैं, इसे मौखिक भाषा कहते हैं। लिखित भाषा जब हम अपने मन के भावों और विचारों को लिखकर या लिखकर या पढ़कर प्रकट करते हैं, उसे लिखित भाषा कहते हैं। जैसे बच्चा लिख रहा है तो ये लिखित भाषा का है और हमने आपको उदाहरण बता ही दिया, पति पत्नी का उदाहरण बता दिया। व्याकरण का ज्ञान क्यों आवश्यक है? व्याकरण का ज्ञान क्यों आवश्यक है, आप बताइए। आप समझ सकते हैं व्याकरण का ज्ञान क्यों आवश्यक है। तो हम बता दें, हम बताते हैं आपको, भाषा और व्याकरण के बीच गहरा संबंध होता है। व्याकरण वह शास्त्र है जो भाषा को शुद्ध रूप से बोलने और लिखने, पढ़ने और समझने में सहायता करता है। व्याकरण में भाषा को नियमित और व्यवस्थित बनाने के लिए, बनाने के नियम होते हैं, जिनकी सहायता से हम भाषा का शुद्ध एवं प्रभावशाली प्रयोग करना सीख पाते हैं। तो भाषा क्यों ज़रूरी है? भाषा इसलिए ज़रूरी है क्योंकि भाषा में, भाषा व्याकरण किस लिए ज़रूरी है? क्योंकि वह हमें वह शास्त्र है जिससे भाषा के शुद्ध रूप और प्रयोग ज्ञान का होता है। तो साधारण सी बात करें तो कह सकते हैं व्याकरण का ज्ञान इसलिए आवश्यक होता है कि हमें व्याकरण शुद्ध रूप में बोलना और लिखना सिखाती है, जिससे हमसे व्याकरणी रूप पे कोई गलतियाँ ना हो, इसलिए व्याकरण पढ़ाया जाता है हमें। लिपि किसे कहते हैं? हिंदी और संस्कृत की लिपि क्या है? तो हिंदी और संस्कृत की लिपि देवनागरी होती है। और लिपि के बारे में करें तो भाषा का वह उच्चारित रूप को लिखने के लिए, जो भाषा का उच्चारित रूप है जिसे लिखने के लिए क्या करना होता है, जिन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है उन्हें लिपि कहते हैं। और हिंदी और संस्कृत की लिपि देवनागरी होती है। अब बच्चों, ये आपका चैप्टर समाप्त होता है। इसके बाद आगे चर्चा करेंगे। Thank you and have a nice day.